So right guys again welcome back to another video. और आज के इस वीडियो में हम Unboxing करने वाले हैं Xiaomi के Mi Note 11 Pro smartphone का। अभी हाल ही में Redmi ने Redmi Note 10 Pro smartphone को इंडिया में रिलीज़ किया है और अब बहुत ही जल्दी Redmi Note 11 Pro को भी इंडिया में लॉन्च कर दिया जाएगा। हमारी ऑडियंस जो है ये Redmi Note 10 Pro के बाद अब Mi Note 11 Pro का वेट कर रही है। तो आज हम करेंगे आफ्टर लॉन्चिंग इसकी Unboxing, फर्स्ट इंप्रेशन कैसा रहेगा, इसका लुक कैसा, कैमरा देखने को मिलेगा, इसकी जो बैटरी है वो कितने एम एच की देखने को मिलेगा और इसका जो परफॉर्मेंस है वो आपको कैसा देखने को मिलने वाला है, सभी आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए so like comment and channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो जल्दी से करते हैं इसकी Unboxing. और चैनल पर हमारे giveaway कॉन्टेस्ट का रिजल्ट भी चल रहा है, रिजल्ट आ जाएगा बहुत ही जल्दी, संडे को रिजल्ट जो है हम निकाल देंगे। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया सो लाइक करो। तो जल्दी से खोलते हैं इसके बॉक्स को और देखते हैं हमें क्या क्या बॉक्स कंटेंट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर Note 11 Pro की ब्रांडिंग है, बॉक्स बहुत ज़्यादा खास नहीं है। तो जल्दी से बॉक्स को ओपन करते हैं। बहुत ज़्यादा हार्ड है बॉक्स। सो बॉक्स को ओपन करते हैं, हमको मिल रहा है एक लीड जिसके अंदर आपको documentation, transparent case etcetera etcetera बहुत कुछ देखने को मिलता है जो हमारे काम का बिल्कुल भी नहीं है। तो इसको रखते हैं साइड में। इसके अलावा हमको मिल रहा है हमारा ये डिवाइस जो वेट काफ़ी ज़्यादा लग रहा है, बट डिवाइस काफ़ी थिक है, लाइट थोड़ा ज़्यादा पड़ रहा है तो मैनेज कर लेना। अभी इसको रखते हैं साइड में। इसके अलावा हमको मिल रहा है एक फास्ट चार्जिंग अडेप्टर जो कि अपना 120 वोल्ट के फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगा। यहाँ पे Xiaomi की ब्रांडिंग भी है और एक टाइप सी सपोर्ट वाला केबल देखने को मिल रहा है, तो इसको भी रखते हैं साइड में। और अब हम बात करते हैं इसके Specifications के बारे में।
सो, अगर हम बात करें इस डिवाइस के डिस्प्ले के बारे में तो यहाँ पर हमें 6.7 इंच का फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला सुपर एमोलेड पैनल डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। और अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलेगा, तो आपको डिस्प्ले में किसी भी तरह का स्क्रॉलिंग इशू देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक जैसे फीचर्स भी देखने को मिल जाएगा। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन का लेटेस्ट चिपसेट ट्रिपल एट वाला चिपसेट देखने को मिल जाएगा और ये 5G कनेक्टिविटी को भी सपोर्ट करेगा। तो आप पबजी या फिर इसके तरह किसी भी तरह के हैवी गेमिंग को बिना लैग के काफ़ी टाइम तक इजीली खेल पाओगे। और इसके अंदर आपको एंड्रॉयड 11 का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा जो रन करेगा मी you आई 12 पे। इसके कैमरे की बात करें तो यहाँ पर आपको क्वाड रियल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जहाँ पर इसका प्राइमरी सेंसर 108 मेगापिक्सल का। इसके अलावा आपको एक ultra wide angle lens, telephoto lens और एक माइक्रो लेंस भी देखने को मिलेगा। फ्रंट की बात करें तो आपको फ्रंट में 32 मेगापिक्सल का selfie shooter, selfie camera setup देखने को मिलेगा। बैटरी की बात करें तो यहाँ पर आपको 5200 एम ए एच की बैटरी देखने को मिलेगा और साथ में आपको 120 वोल्ट का फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा। हालांकि ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है, हो सकता है कि आपको 60 वोल्ट का भी मिले, 50 वोल्ट का भी मिल सकता है, बट यहाँ पर एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि यहाँ पर आपको 120 वोल्ट का फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा।
और इसके रिलीज डेट की बात करें तो ये बहुत ही जल्दी इंडिया मार्केट में लॉन्च हो जाएगा। प्राइस भी इसका नॉर्मल रहने वाला। सो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि स्पेक्स के अकॉर्डिंग इस डिवाइस का प्राइस जो है वो क्या होना चाहिए। और इसका giveaway कॉन्टेस्ट भी हमारे इस चैनल पर शुरू हो चुका है, तो अगर आपने पार्टिसिपेट नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें। बहुत ही जल्दी रिजल्ट हम डिक्लेयर कर देंगे नेक्स्ट संडे को। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक ले take care, good bye, have a nice day.